नमस्कार साथियो कोरोना अपने पीक पर है और हमारे यहां भी उत्राखंड में 5000 के रेंज में पर डे कैसे जा गए हैं हमारी व्यवस्थाओं में भी कहीं न कहीं परिशानी आने लगी है आप सभी जानते हैं बैट्स की शॉर्टेज है ऑक्षिजन की शॉर्टेज है मेडिशन की शॉर्टेज है तो एक तो हमें ऐसे टाइम में सावधाने बरतने की जरूत है जब तक अती आवशक नहों हम कहीं घर से बाहर ना निकले अपने को बचा कर रखें अपने परिवार को बचा करके रखें साथी साथ ऐसी भी सूशनाय आ रही है कि कुछ लोग इतने संकट कितनी बड़ी घड़ी में भी काला बाजारी कर रहे हैं दवाओं को महंगे दामों पे बेच रहे हैं तो ये बहुत ही गलत है या ऑक्षिजन की ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं ये बहुत ही गलत है पूरी तरह से मानुएता और इंसानियत के खिलाफ है जो इतने ब कि अगर हमारे उसमें आएंगे तो इनको बहुती कड़ी सजा मिलेगी तो किरप्या करके ऐसा ना करें मैं उनसे अपील भी कर रहा हूं क्योंकि यह आम जन की जिंदगी का सवाल है और लोगों से भी अपील कर रहा हूं कि पैनिक ना फैलाएं तीरे-दीरे सब चीजें आउशक रूप से हमें ऑक्सिजेन और रेमडेसी वीर की जो बात हो रही है उसके लिए भी पैनिक होने की जरूद नहीं है और बहुत ज्यादा सीविर होने पे भी जरूद नहीं है तो डॉक्टर की एड़वाईज के बिना ऐसे ही रहें डेसी वीर की स्टॉकिंग ना करे बाविश्य के लिए उसकी स्टॉकिंग ना करें ब्लैक मार्केटिंग ना करें ऑक्सिजन सिलेंडर आवशक लोगों तक ही जाने दें जिनको रियल में जरूनत है तो कृप्या करके ऐसी संकट के इस बड़ी घड़ी में इंसानियत दिखाएं धन्यवादा